नमस्कार मैं हूँ सभी के साथ तान्य गुपता बड़ी खबर आज एंडी टीवी का परदा फास हो गया एंडी टीवी की खुली पोल दिली में हुए हिंदू विरोधी दंगो में मीडिया गिरो की हिपोक्रेसी को उजागर खर दिया है दंगो की दौरान और उसके बाद भी कुछ मीडिया गिरो जिसमें एंडी टीवी आज तक जैसे लोग शामिल है जूटे नेरेटिव के आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं ये दंगे मुसलिम विरोधी थे जबकि हकीकत ये है कि ये दंगे इसलामी भीर के आक्रमक रवये का परिनाम थे इनका ये आक्रमक रवया दिसमबर में तब शरू हुआ जब इनोंने नागरिक्ता संचुधन कानून के विरोध के नाम पर दंगे भढ़काए थे ऐसे कई चैनल पत्रकार और पोर्टल्स भी हैं जुनोंने दिल्ली के दंगो के बारे में जूट नरेटिव को आगे बढ़ाया हाला कि एडि टीवी वो चैनल है जिसने प्रभावी रूप से इस नरेटिव को नेत्रत्व किया इसी कड़ी में बात अब कपिल मिश्रा को घेरने तक कि प्रोपेगेंदे की पहुच गई है दिल्ली के दंगो के लिए बीजपी नेता कपिल मिश्रा को दोशी ठहराने वाला ये मीडिया समू किस भी हद तक जाने को प्रतिबंद दिखाई दे रहा है बता दे की 22 जनवरी को जाफरबाद और चांद बाग में रोड बंद के जाने के खिलाव सड़क पर उत्रे कपिल मिश्रा ने कहा था दिल्ली पुलिस तीन दिन में रास्ते को खाली कराए अमेरिका के राष्टपती डॉनल्ड ट्रम्ब के भारत धोरे के बाद वापिस जाने तक हम यहां से शांती पूरवक जा रहे हैं लेकिन अगर तीन दिन में रास्ता खाली नहीं हुआ तो हम फिर सड़को पर उत्रेंगे मीडिया उनके इस बयान पर हावी हो गई और कपिल मिश्रा को घेर के उन पर धंगे बढ़काने के ऐसे आरोप लगाने लगी और उनको दोशी ठहरानी की कोशिश करने लगी जिसमें अब सच सामने आ गया है ऐसा करके उन्हें निश्चित रूप में उन इस्लामवादियों को एक धाल दिया जिन्हों और अधिक भड़काओ बयान दिये थे शरजीर इमाम ने दिली को बंद करने और देश को तोड़ने के बारे में बात कही थी अधिकत में उमर खाली जैसे देश द्रोईयों ने लोगों को सड़कों पर आने के लिए कहकर हिंसा बढ़काई थी उन्होंने लोगों से दरख्वास की थी कि वो आय और आजादी छीने उन्हें मांगने से नहीं मिलेगी वो भी तब जब डॉनल्ड ट्रम्प को यहां यानि की इंडिया में आना था इसके इलावा वारिस बठान ने भी एक बहुत ही विवादित बयान दिया उन्होंने कहा कि हम 15 करोड हैं लेकिन 100 करोड पे भारी है अमंतुल्ला खान तो पहले ही हिंसा भढ़काने का मामला दर्ज है मीडिया ने हिंसा के लिए उकसाने वाले इन सभी लोगों को बचाते हुए कपिल मिश्रा को दोशी ठहराने की ओवर टाइम काम किया जोकी है एंडि टीवी एंडि टीवी ने इसकी अगवाई करते हुए 6 मार्च को एक वीडियो पब्लिश किया जिसमें उनको एक जूट बोलने वाले एंकर श्री निवास जैन कपिल मिश्रा के मकान मालिक से बात कर रहे थे वीडियो में संजे गुपता नाम के एक सक्ष की बात की जा रहे है जिसकी पेचान एंडि टीवी द्वी द्वारा कपिल मिश्रा के मकान मालिक के रूप में की गई है एंडि टीवी ये दावा करता है कि वे कपिल मिश्रा के मकान मालिक को ट्राक करने में कामियाब रहे उनके मकान मालिक रहे ही नहीं है कपिल मिश्रा ने यही बात अपने official Twitter account पर भी कही उन्होंने दावा किया कि NDTV ने रहा चलते किसी सक्ष को पकर लिया और दावा किया कि वह कपिल मिश्रा के मकान मालिक है वैसे देखा जाए वीडियो में भी संजे गुपतर ये दावा नहीं करते हैं कि वह मिश्रा के मकान मालिक है गुपतर जिस तरह से बोल रहे हैं उससे लगता है कि वह प्रॉपर्टी ब्रोकर हो सकते हैं मकान मालिक नहीं लेकिन अब सच सामने आ गया है और वो property broker ही थे इसके साथ ही कपिल मिश्रा ने बातचीत करते हुए ये भी कहा कि NDTV के अंकर श्री निवास जहां पर खड़े हैं वह जगा भी उनका घर नहीं है जह कपिल मिश्रा रहते हैं NDTV ने दिल्ली दंगो के दौरान तनाफ को बढ़ाने के लिए कई प्रयास और भी के और जूटी अववाएं फैलाई और उन्होंने हिंदू मुसलिम को बाटने के लिए हिंदूों को गुनेगार दिखाया और वहीं मुसलिम में जो आरोपी हैं उनको बचाते हुए दिखे इ स्थित है एक फैसल फारूक का राजधानी स्कूल और एक पंकज शर्मा का DRP स्कूल राजधानी स्कूल दंगाईयों का मुखे अज्डा बना और सारी गोली बारी पत्थर बाजी और बंबारी यहीं से हुई दूसरी तरफ DRP स्कूल को जराकर खाक कर दिया गया राजधान स्कूल में तोड़ फोड हुई थी उसमें ये सभी लोग आरोपी है जो अपने आपको शर्नार्थी मानते हैं वो शर्नार्थी नहीं दंगाई हैं साती सात वो आतंगवादियों की सोच वाले इस इनसान है जो सिर्फ अपने आपको मुस्लिम कार्ड खेच के बचाने के आपको बता दे कि NDTV शुरू से ही एकाम कर रहा है जैसे कि उसने अनुराग मिश्रा को भी पहले फसाया था शारुक पठान जिनने आट राउंड फाइरिंग की थी साथ ही साथ आपको बता दे कि फर्जी पत्रकार जैसे कि रवीश कुमार साथ ही साथ NDTV के बहुत सारे आंकर, NDTV चैनल पूरा फरजी है जिसको अब सोशल मीडिया पे काफी ट्रॉल भी क्या जारा है आपको पता दे कि इससे पहले NDTV के रवीश कुमार पत्रकार ने बिना किसी जाच परताल के जूटा भ्रहम पहलाते हुए एक बेगुना एक बेगुना हिंदू को फसाद या था वो हिंदू- मुस्लिम की तुष्टिकरन इतना जाधा करते हैं और इतना सांप्रदाईक साहोद्र को खराब करने के कोशिश करते हैं, कि वो एक मुसलिम यानि की जो आरोपी है, दंगाई है, सिर्व उसको मुसलिम कार्ड खेल के बचाने की कोशिश करते टीवी फर्जी चैनल ने एक अनुराग मिक्ष्रा नाम के इंसान को फसा दिया था और उन पर ऐसे ही मन गरन आरोप लगा दिये थे ये एंडी टीवी का शुरू से ही काम रहा है कि वो हिंदू मुसलिम में बहुत जादा फर्ट करता है और वो मुसल्मानों को बचाने के आरोड़ू ताहिर हुसेन गुनेगार है वो इतनी डंगाईयों के साथ दिख रहा है साधी पिश्टल दिख रहिया तब भी उसको बच्चाते हुए वो अब भी ताहिर हुसेन को को ANDI TV जासादी चैनल हीरो दिखा रहा है और साधी ज 뭐 कि बेक रेके uniform हैं बसो BJP के सांसाद इसलिए उनने फसाने की कोशिश करा हैतौ आप डिख सकते किस तरीके का Nd TV का प्रॉपैगंडा था कि कैई सर्कार को घेरیں और केई सर्कार के जो बीजेपी के कारे करता है या बीजेपी के नेता है उनको कैसे फसाएं और मनगरन उन पर आरोप लगाएं NDTV एक इतना फर्जी चैनल है जिसने बिना किसी जाच परताल के किसी पर भी आरोप लगा दिया आपको बता दी कि कपिल मिश्रा को फसाने के लिए वो इतना नीज़ तक गिर गए कि वो उनको इतना जादा एक हिंदूों से प्रॉब्लम NDTV फर्जी पत्रकारों को रविश कुमार को कि उन्होंने कैसे ताहीर हुसेन को बचा के कपिल मिश्रा को फसाया जैसे कि उन्होंने सडक से कोई भी इनसान उठा के एक बिना जाच परताल के उसे कपिल मिश्रा का लैंड लॉड यानि की मकान मालिक गोशित कर दिया बाद में जब असल जाच परताल हुई और लोगों ने देखा तब साप सामने आ गया और पता चल गया कि वो सिर्फ एक लैंड लॉड नहीं बलकी उनका ब्रोकर था यानि की वो एक मालिक नहीं मकान दिलाने वारा था जिसके बाद बहुत सारी ट्विटर पर इमेज वाइरल भी हो रही है साथी साथ अब पिच्चर में देख सकते हैं साफ तस्वीरों में कि कैसे उनके साइन्स दिख रहे हैं साथ साथ ऐसा ब्रोकर तो प्रोपटी ब्रोकर था जिसको उनके दिखाया है तो अब देख सकते हैं कि कपिल मिश्रा को कैसे फसाया जा रहा है पर तोड कानूनी एक्षिन एक के बाद एक शिकंजा कस्ता जा रहा है आपको बता दे कि योगी सरकार उनके ड्रीम प्रोजेक्ट पर जल्द ही कबजा कर सकती है आपको बता दे कि इसी के तहद जिला प्रोशाशन ने राजे साशन में रामपुर में इस दिख जोहर सरकारी या सरकार से जुड़ी जमीने हैं इसी युनिवर्सिटी में जो पैसा लगा है उसमें से 163 करोड रुपे में से 88 करोड से ज्यादा सरकारी पैसा इस्तिमाल हुआ है आपको बता दे कि यही वोई सपानेता आजम खान है जो भू माफिया गोशित हो चुके हैं जिन् अच्छे बाद अब योगी सरकार और योगी पृर्स ने अक्षियन कस लिया और उन्हें भू माफिया गोशित करी दिया लेकिन जो उनका ड्रीम प्रोजेक्ट था जोहर युनिवर्सिटी उन्युरी उस पर बहु जल्द ही ऑक्शन हो सकता है और योगी सरकार जल्दी कब जल्द ही कोई सक्से सक्त कदम उठाएगी और आजम खान को उनके कर्मों की सजा मिलेगी वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए दिली के दंगायों का भी अहाल बुद्बच से बत्र होने वाला है दिली पुलिस एक्शन मोट में आ गई है और जो फर्जी पत्रकार या फर् जो दंगायों को बचाने की कोशिश और बेगुना को फसा रहा है इसका सच भी अब सामने आ गया है जैसा कि ट्विटर पर बार बार देखा जा रहा है और लोग इतनी जागरूख हो गए हैं और लोग इसके खिलाफ अवाज उठा रहे हैं मैं फिल लौचूंगी देश औ अब बड़ी खबरों के साथ अब तक बने रहे हमारे चैनल के साथ